Hello everyone, welcome to viral education class ten. तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं a triumph of surgery chapter को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर के लेखक हैं जेम्स हेरियट। यह एक एनिमल सर्जन है और लेखक हैं। तो यह कहानी तब शुरू होता है जब लेखक ने सड़क पर अपनी मालकिन के साथ ट्रिकी नामक कुत्ते को देखा। ट्रिकी एक छोटा सा कुत्ता था। उसकी मालकिन मिसेज पंपरी उसे बहुत लाड प्यार करती थी। बस उसे जरूरत से ज्यादा भोजन खिलाती थी। वह उसे ऑयली फूड ज्यादा देती थी। ट्रिकी किसी भी समय भोजन से इनकार नहीं करता था। उसे ज्यादा भोजन का लालच था। उसे क्रीम वाले केक और बिस्कुट बहुत पसंद थे। मिसेज पंपरी उसे माल्ट कॉड लीवर ऑयल और कटोरे में हॉर्लिक्स देती थी और साथ में उसे पीने के लिए शराब भी देती थी। इन चीज़ों से ट्रिकी फूले हुए सॉसेज की तरह मीन्स कबाब की तरह दिखने लगा था और बहुत सुस्त हो चुका था और उसे किसी चीज़ में रुचि नहीं रखता था, मीन्स मन नहीं लगता था। वह सारा दिन कालीन पर चढ़ा रहता था। उसे कुछ उल्टियाँ भी हुई थी। मिसेज पंपरी ने सोचा कि वह गंभीर रूप से बीमार है। उसने मिस्टर जेम्स हेरियट को बुलाया जो कि एक एनिमल डॉक्टर थे। मिस्टर हेरियट जानते थे कि ऐसा ही होगा। उन्हें मालूम था कि ट्रिकी अधिक भोजन खाने से पीड़ित हो रहा था। मिस्टर हेरियट ने पहले ही अपनी योजना बना रखी थी। उन्होंने कहा कि ट्रिकी को दो सप्ताह के लिए अस्पताल में भर्ती करना पड़ेगा। इस बात से मिसेज पंफरे लगभग बेहोश ही हो गई थी। उन्होंने सोचा कि ट्रिकी एक दिन के लिए भी अपनी मालकिन को देखे बिना जिंदा नहीं रह सकता था, लेकिन मिस्टर हेरियट उसे कंबल में घर से बाहर ले आए और उसे अपनी कार में डाल दिया। ट्रिकी को जाते हुए देखकर सभी लोगों की आंखों में आंसू थे। डॉक्टर कुत्ते को अपनी कार में डालकर हॉस्पिटल में ले आए। जब मिस्टर हेरियट अपने घर पहुंचे तो घर के कुत्ते ने उन्हें घेर लिया। उन्होंने ट्रिकी को सूंघा और उसमें कोई रुचि नहीं दिखलाई। दो दिनों तक हेरियट ने उसे खाने के लिए कुछ नहीं दिया, बहुत सारा पानी पिलाया। तब डॉक्टर ने कुछ उसे हल्का भोजन देना शुरू कर दिया। उसने उसे कोई दवाई नहीं दी। दो दिन बाद ट्रिकी ने अपने आसपास की चीजों में रुचि लेनी शुरू कर दी। अब वह उस समूह का सदस्य बन गया जहाँ पे बहुत सारे कुत्ते थे और ट्रिकी जो था से एक्सरसाइज भी नहीं करता था, लेकिन मिस्टर हेरियट ने उसे खूब एक्सरसाइज करवाया और उसका आहार में कटौती की। उसके बाद वह चुस्त बन गया। मिसेज पेम्फरे ट्रिकी के समाचार के बारे में बहुत चिंतित रहती थी। डॉक्टर ने उसे बताया कि वह पहले से ठीक है। उसके बाद मिसेज पम्फरे ने ट्रिकी के लिए प्रतिदिन दो दर्जन ताजा गोल अंडे, शराब और ब्रांडी भेजना शुरू कर दी ताकि वह जल्दी ठीक ठाक हो जाए। लेकिन डॉक्टर ने ये चीजें उसे नहीं दी क्योंकि उसे वास्तव में इन चीजों की आवश्यकता नहीं थी। डॉक्टर और उसके दोस्तों ने अंडे, शराब और ब्रांडी का आनंद लिया। कुछ दिन बाद मिसेज पंपरी ने ट्रिकी को लेने के लिए आई। वह तनाव और चिंतित में थी। उसे आशा था कि वह ठीक ठाक है, लेकिन जब डॉक्टर ट्रिकी को लेकर आया तो वह एकदम कूदकर मिसेज पंपरी की बाहों में चला गया। वह यह सब कुछ देखकर हैरान थी। उसने कहा कि यह एक triumph of surgery है। तो यही था triumph of surgery चैप्टर। तो इसी तरह से आप लोग का एनिमेटेड तरीका से सारे चैप्टर को पढ़ाया जा रहा है और सारे सब्जेक्ट को। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन लोग का भी हेल्प हो सके। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.